हेलो गाईज बले ये टोटोरियल में अब जाने कि कैसे हम expense एड़ कर सकते हैं सबसे पहले हम expense पीछ पर जाते हैं फिर हम यहाँ पर add new बटन पर क्लिक करेंगे और अब हम fuel expense यहाँ पर डाल देते हैं amount mode of payment आप यहाँ पर set कर सकते हैं cash, check, online transfer या फिर जिस भी तरीके से अपना payment किया हो अगर आप चाहें तो कोई description भी यहाँ पर डाल सकते हैं और अब हम इसे save कर देते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा जो expense है वो आ चुका है यहाँ पर category, mode of payment, description, date and amount so guys इस तरीके से बिले हम आप अपने expense को add कर सकते हैं and thank you for watching the video ह्पंपन तरीका आप तरीके टो यहाँ